भावनाई हर इंसान में होती हैं जब कोई व्यक्ति किसी बात से बहुती खुश होता है तो वह हसता है और दुख पहुशने पर वह रो लेता है हलाकि लोगों को अधी खुशी मिलने पर भी रोना आ जाता है जिसे खुशी के आसु कहते हैं बात बात पर रोने वाले लोगों को कमजोर दिल का समझा जाता है लोगों को लगता है कि जो चोटी चोटी बातों पर रोने लग जाते हैं वो अंदर से बहुती कमजोर होते हैं लेकिन यह बात बिल्कुल भी सच नहीं है। बात बात पर रोने वाले लोग कताई कमजोर नहीं होते। एक रिसरच के मुताबिक इस तरह के लोग बाकी लोगों के तुलना में बहुती मजबूत और खास होते हैं। तो आज हम आपको बताएंगे बात बात पर रोने वाले लोगों के सुभाव के बारे में। को नहीं दबाते कहते हैं कि रोने से तनाव दूर भाग जाता है तनाव होने पर व्यक्ति को खुलकर रोने की सलहा दी जाती है ऐसा इसलिए क्योंकि तनाव या परिशानी होने पर रोना और शदी की तरह काम करता है ऐसा करने पर आप फ्रेश महसूस करेंगे और आप देखे व्यक्ति दूसरों की परिशानियों को भली बाती समझता है और उनकी फिलिंग्स की कदर करता है उनमें दिखावा नहीं होता यानि की बात-बात पर रोने वाले लोग दूसरों की भावनाओं को बड़ी अच्छी तरह से समझते हैं। इनको परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है। कभी-कभी बात-बात पर रोने वाले व्यक्तियों के लिए यह भी समझा जाता है कि वह गलत हैं या फिर वो नाटक कर रहे हैं। इसलिए रो पड़ती हैं। चोटी-चोटी बातों पर रोने वाली लड़कियां जिस किसी से प्यार करती हैं, दिल से करती हैं और यह उसके बिना नहीं रह पाती। बात-बात पर रोने वाली लड़कियां किसी को नुकसान पहुचाने के बारे में सोच भी नहीं सकती। और यह कभी किसी का फाइदा उठाने के बारे में भी नहीं सोचती। ऐसी लड़कियां किसी से मदद भी नहीं मांग सकती जिस कारण से इन्हें अकेला पन महसूस होता है और दुख में आखों से आसू आ जाते हैं। इसके मन में किसी के लिए बुरे विचार नहीं होते और नहीं यह किसी से दुश्मनी करती हैं। अगर आपके पास भी ऐसा कोई व्यक्ति है तो उस पर गुसा ना करें। बलकि उसको समझाएं। उसको आपके साथ की जरूरत होती है। अगर आपकी पतनी ऐसी है तो आप बहुत ही भागेशाली व्यक्ति हैं। तो दोस्तो ऐसी होती है बाद बाद पर रोने वाली लड़कियां। झाली व्यक्ति हैं।